भोजपुरी पावर स्टार पवन सिंह का स्टारडम बॉलीवुड स्टार से भी कहीं ज़्यादा आगे है। जी हाँ, आप सभी को बता दें कि पावर स्टार पवन सिंह का गाना बर्थडे सॉन्ग नंबर वन पर ट्रेंड कर रहा है और इस नंबर वन की पोजीशन पे काबिज था पठान फिल्म का गाना। अब आपको बता दें कि जैसे ही पवन सिंह का गाना आया, फैंस ने इतने व्यूज़ दिए इस गाने को कि ये गाना तीन दिन से नंबर वन की ट्रेंडिंग में बना हुआ है और किंग खान शाहरुख खान को अपनी कुर्सी छोड़नी पड़ी पावर स्टार पवन सिंह के इस गाने के लिए। वैसे ये पहला मौका नहीं है जनाब जब पावर स्टार पवन सिंह के गाने को नंबर वन की ट्रेंडिंग मिली हो और वो भी इस कदर कि उन्होंने बॉलीवुड के सॉन्ग को पछाड़ा हो। इससे पहले जब भी पावर स्टार पवन सिंह का गाना नंबर वन की ट्रेंडिंग में ट्रेंड किया है, उसने बॉलीवुड के कई दिग्गज कलाकारों का गाना खिसक कर दूसरे पायदान पर आया है। वैसे आपको जानकर हैरानी बिल्कुल नहीं होनी चाहिए कि लगभग दो महीने होने को आ गए हैं और हरी हरी ओढ़नी नंबर फोर पोजीशन पर ग्लोबली ट्रेंड कर रहा है। तो ये है ट्रेंडिंग स्टार पावर स्टार, ये है पवन सिंह, जो कि कभी भी कुछ भी कर सकते हैं। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।